पढ़ते हैं ठीक है तो अब हम आते हैं उसके पर जैसे कि आप सबी देख पा रहे हैं ये अरस्तु का एक स्लाइड में हम अरस्तु की तस्वीर देख रहे हैं जिसमें अरिस्तु की बात कर रहे हैं मतलब वो मानते हैं सदगुन और बुद्धी यही दो आधार हैं जो एक अच्छा अच्छी और बुरी सरकार बनाने में मदद करते हैं अगर शाशक सदगुनों से भड़ा हो सदगुन का पालन करने वाला हो उसके अंदर विवेक हो बुद्धी मत्ता हो वो योग शाशक हो तो वो एक अच्छे सरकार का गठन कर सकता है अच्छे राज्य का संचालन कर सकता है और उसके विपरीद, अगर उसमें यह गुण ना हो, और वह इन सक गुणों से मुक्त हो, तो वह सरकार जो है, जिस सरकार का संचालन वो कर रहा है, या साशन वो कर रहा है, वो खुद बखुद एक बुरी सरकार के रूप में बदल जाती है, तो आज हम अरस्तु के जो तमाम सध्धानत हैं, उन सध्धानतों में से, जो उन्होंने सरकारों या सम्विधानों का वर्गी करण भी कहते हैं, तो दोनों एक ही सध्धानत हैं, तो कभी वर्ड से कंप्यूज मत होएगा, उसको ठीक है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे, स के हिसाब से व्यक्ति जो होता है नाहीं पूरी तरीके से बुढ होता है और नाहीं पूरी तरीके से बुरा होता है उसके अंदर अच्छे ब्यूरे दोनों का सम्मिश्रन होता है और वो कहीं न कहीं एक मिडल स्टेज पे रहने की कोशिश करता है, जैसे आप जानते हैं, हम और आप हो, हम सबको एक बेसिक जानकारी है कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है, लेकिन बहुत बार हम ऐसी परिस्थितियों में पड़ते हैं कि हम जानते हैं कि यह अच्छा है, लेकिन हमें थोड़ा थोड़ा गलत नामों का तहारा लेना पड़ता है, तो अरस्तु कहते हैं कि विक्ति ना ही पूरी तरीके से completely बहुती सदगुणी होता है और नहीं पूरी तरीके से बहुत विकृत मस्तिश का होता है या बुरी होता है बुरी आदतों का पालन करने वाला होता है वह एक मद्यम माणगी होता है जिसमें अच्छे और बुरे दोनों का समिश्रन को मिलता है ठीक है, तो उन्होंने कहा कि देखो, हमीशा सद्गुनों के आधार पर विवहार कर पाना बहुत ही कठिन होता है, यह किसी के भी वेक्ति के लिए, आज के समय भी आम वेक्ति के लिए भी यह बहुत ही कठिन कार है, कि जीवन के हर एक शेक्तर में, हर एक शण में हमीशा ही सद्गुनों का या वर्चु का पालन कर सके, बहुत-बार होता है कि उसके अच्छे वर्चुज अट और उसके जो गलत काम है, उन्हों दोनों के बीच में बहुत संहगर्ष की स्थित्टी होती है, तो बहुत-बहुत कुछ ऐसे ही सिचुवेशन की बाद अरस्तों यहां पर कर रहे हैं कि जानता है कि यह जो वो निर्णने ले रहा है या जो कर रहा है वो उचित नहीं है लेकिन उसके पास और कोई विकल्प नहीं होता है तो उन्होंने कहा कि यह बहुत ही कटीन है आम जीवन में कि बिल्कुल वर्ची वर्ची तुम करें या बहुत विक्टीशियस हो जाएं बुरे हो जाएं या अच्छे हो जाएं इनका समन्व thinner बना पाना और यह बहुत बार बहुत बार इतनी कटिनायत पन कर पाता है कि वीक्ति समझ नहीं पाता कि क्या करें तो यहां पर देखिए एक ग्राफ स है गुड से और वीशियस का मतलब है बैड से आप सभी देख पा रहा है यह मैं यह मैं यह मैं ग्रीन से एक सरकल किया हुआ है देख रहा हो अच्छे वाले गुड भी है यहांदे को गुड लिखा हुआ है और बैड के गुड को अन्रिस्ट्रेइन करने की वो हमेशा कोशिश करता रहता है और इसी दोनों गुड़ों के बीच में वेक्ति हमेशा संतुलन बनाने का प्रयास करता है ठीक है अब हम आते हैं अरश्टू का अरश्टू का अरश्टू करने अरश्टू ने Уैर्ष वक्ल्म2019 दो तरह के गवर्मंट्पी बात की ओख पिर का अच्छी सरकानें और पुछ को कहा उन्होंने बुरी सरकाने यानि गुड गवर्नमेंट किसको कहते हैं यह अरस्तु का classification है और बैड गवर्नेंस गुड गवर्नेंस में उन्हों ने कहा सबसे पहले कि जो सबसे अच्छी सरकार गुड गवर्नेंस ही होती है वह है मोनार्की मोनार्की का मतला राज कंत्र राज कंत्र समझ रहे हैं जो पुराने समय में चल्ला हम नोगों ने देखा है हमारे यहां भी था और ये रोप के उस वंश का शाषन चलता रहता था लेकिन अगर राजा कभी भी अपने कर्तवियों से हट जाए तो जनता उसके साब के खिलाव शड़यंतर करके विद्रोह करके विद्रोह होता था आंदोलन होते थे और राजा अपने पद से हटा दिया जाता था और कोई नई सत्ता या विद्रोह में स्थापित हो जाता था जितने भी बहुत सारे इतिहास में ऐसे थे जिए होग राज्तन्त्र की वदेश्ता देखी है तो समझ में आगया राज्तन्त्र क्या हाइँ है Benjamin आप लोग रिप्लाई किया किगी है, क्योंकि PPT चलाने में नहीं, ठीक है, क्योंकि visibility दिखाई नहीं पड़ता, तो मुनारकी की बात उन्होंने कही है, कि सबसे बेस्ट गवर्मेंट जो है, वो राजतंत्र है, जिसमें एक वेक्ति का साशन होता है, शाशक कौन होता है, कोई एक वेक्ति होता है, ठीक, अब वो कहते हैं, यह तो अच्छी सरकार है, दूसरी बात कहते हैं, अब दूसरी अच्छी सरकार कौन सी है, उन्होंने कई तरह की सरकारों के बारे में, राज्यों के बारे में, या संभिधानों के बारे में, दूसरा उन्होंने कहा, aristocracy, aristocracy कुलीन टंत्र ऐसा तंत्र होता है जहां पर एक समूजु का मंध्री मंपुह जैसे कुछ लोगों का गुरुप 15-20-30 लोगों का जैसे आज के समय मंत्री मंडल होता है तो यहां पर कुछ लोगों का साशन होता है जो कि अपने काम में बहुत ही योग हैं और विद्वान हैं इसको अरस्तो ने कहा यह भी एक अच्छी सरकार होती है ठीक मुनार्की को कहते है रास्तंत्रों कहते हैं यह best form of government है सबसे अच्छी सरकार है अरस्तों केसी को कहते हैं कि यह second मतलब category की अच्छी सरकार है और जो सबसे बह सबसे हैं तरीट एंब लोग होते हैं उनके सम्हून के दवारा यहां पर अशाशन किया जाता है तीसरी सरकार को उनकेगाव टेंमोक्रेसी चीक है डेमोक्रेसी या प्रजा तंत्र या जनतंत्र कहाई नामूं से अरस्तों के समय में इसको बुलाए इंगलिश में इसको यह जो प्रजा तंत्र की यह सबसे बेकार सरकार है, सबसे खराब सरकार है, चीक है, यहाँ पर बहुत लोगों का साशन होता है, यहाँ पर संख्या को आप गिन नहीं सकते हैं, यहाँ पर कई लोगों का साशन होता है, चीक है, तो और यह सरकार को वह अच्छी सरकारों के यह जो डेमोक्रेसी वर्ड की यूज किया है, यह कई नाम यहां पर रोगा जाते हैं, पॉलिटी वर्ड भी बोला जाता है, बहु तंत्र भी बोला जाता है, संवेधानिक तंत्र भी बोला जाता है, और इसको जो है, यह लोग तंत्र भी बोला जाता है, यह न कई नामों से पॉलिटी आप यहां पे पॉलिटी लेके चलिए अब इसमें इनके गुड गवर्नेंस में तीन चीज देख लेजी उन्होंने अच्छी सरकारों में तीन सरकारें बताएं तीनों सरकारों में बताया सबसे अच्छी मुनार्की है एक नंबर पे दूसरे नंबर पे अरेस्ट् प्रजातंत्र है चीज़ और सबकी संख्या भी बताई जहां पर राजतंत्र होगा वहां एक वेक्ति का साशन होगा जहां पर कुलीन तंत्र होगा वहां कुछ लोगों के सम्मूं का बहतरीन लोगों का साशन होगा और जहां पर यह प्रजातंत्र होगा या संविधानिक तंत यह थोड़ी गडबड़ी इसको वो बहुत पसंद नहीं करते हैं अब हम आते हैं तब उन्होंने क्या कहा तीन तरह की साशन प्रणाली है यह जब तक अपने हिसाब से काम करती है सही तरीके से तब तक यह तीनों साशन प्रणाली यह पूर का मतलब यहां पे जो लिखा है न ठीक है देखो अभी अभी लोग जोइन कर रहा है ठीक है तो यानि उन्होंने मुनार्की को उन्होंने कहा कि जब यह बिगड़ जाती है जब तक राजा सही है दिख रहा है ना सबको ठीक है जब तक यह अच्छी सरकार है और यह अच्छे से काम करती है ठीक है लेकिन जैसे ही इसमें विकृति आती है यह बर्स होती है बुरी बुरी होती है तो यह तिरेनी में यानि की इसमें बदल जाती ताना शाही में ठीक है जैसे हिटलर का साशन हो गया था याद है जैसे ही यह तानाशाही में बदल जाते हैं जब तक यह राज तंत्र है तब तक तो ठीक है राजसी काम कर रहा है लिए जैसे ही अपने कर्दब वेसे हटता है अक्तियाचारी हो जाता है अपने स्वार्थ के लिए काम करने लगता है अपनी जंता का खयार नहीं रखता है तो में यह मुनार्की राज्टंत्र जो है वो विकृत रूप लेकर ताना शाही में बदल जाता है चीख है ताना शाही में बदल लिया और इसको उन्होंने कहा कि जितनी अच्छी राज्टंत्र होती है और अगर यह विकृत हुई तो उतनी ही बुरी ताना शाही होती है यह लि नाशाही में बदल जाता है, और यह सबसे ही बुरा तंतर हो जाता है, सबसे खराक किसम की सरकार हो जाती है, ऐसे ही उन्हों ने अरिस्ट्राक्राशी को कहा, पूलीन तंतर जब तक सही प्रकार से काम करता है, अचीक है अगर इसमें विक्रती आती है ये भी गड़ता है तो ये ऑलिगेर्की में बदल जाता है अलिगेर्की का मतलब है वर्ग तंत्र या धनी लोगों का तंत्र ये कुछ बेस्ट लोग होते हैं ये अपना एक ग्रूप बना लेते हैं और ये ग्रूप केवल अपने यह धनीक तंत्र में बदल जाता और यह भी एक बहुत ही खराब सरकार हो जाती है बहुत मतलब बहुत ही जन्ता के हित को ध्यान में न रखने वाली सरकार हो जाती है ठीक है यहाँ पर इनोंने का जो डेमोक्रसी है ये खराब तो इन दोनों की तुल्ला में तो उससे डेमो भी कहते हैं कि देमोक्रासी जब तक लोगों के मन के हिसाब से मन मुताबिक उनके आवेशक्ताओं को उनकी जरूरतों को वेक्ति को महत्वदेकर वहां में रहने वाली जनता को महत्वदेकर साशन करती है तब तक देमोक्रासी का एक अच्छा रूप देखने को मिलता है लेक व्हाम तरीके की वीकृतियां आने शुरू होती हैं तो यह साशन जो है यह भीड TANTR के रूप में बदल जाता है उन्होंने कहा यह डिमोक्रासी मॉब रूल यह जो लोक TANTR है यह किसमें बदल जाता है धीड TANTR में बदल जाता है और भीर तंत्र सबसे खतरनाख form of government, सबसे bad, worst मानते हैं, इसको सबसे खतरनाख किसम की सरकार होती है, जिसमें कोई किसी के लिए कुछ भी नहीं सोचता है, व्यक्ति, एक व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति के लिए खतरा बनके सामने आता है, और जैसे आपने देखा है न, भीर का कोई, कुछ भी, कोई धर्म, इमान, कोई नेतिकता, कुछ भी नहीं होती, कभी देखा है, मेले में, या कोई ऐसी gathering हो रही है, जहां पे भगदर मत जाती है, तो कैसी स्थिती होती है, कोई किसी को कुछ नहीं समस्ता, सब अपनी स्रक्षा, अपनी जान बचाने या अपने यही काम करते हैं उस वक्त, और वह पूरी तरह से भीर बेलकुल एक भयावा रूप ले लेती है, उसी तरह उन्होंने डेमोक्राशी को कहा, कि जब डेमोक्राशी में विक्रिती आती है, तो लोक यह जो बहुत, यह जो लोक तंत्र है, यह भीर तंत्र में बदल जाता है, और भीर तंत्र बहुत ही खतरनाक स्थिती है, मतलब सरकारों के को लेकर, और यह अरेस्तु के हिसाब से बुरी सरकार का सबसे विक्रित रूप है, यहां तक समझ में आया सबको? जी मैं. जी मैं.